एपिसोड 3 की ओपनिंग में हम देखते हैं कि दाइन उस रेफरेजेटर को खोल कर देख रही होती है लेकिन उसमें से बॉड़ी काइब होती है वैसे ही गेहन वहाँ आ जाता है इसके बाद हम एक पास्ट का सीन देखते हैं जिसमें बच्पन में गेहन बहुत ज़्यादा पॉपलर था उसके क्लास के गल्स उसके लेटर लिखा करती थी लेकिन जब से उसकी बहन में सिंग होई थी उसे बस सिंफिते लेटर सी मिलते थे जो गेहन को अच्छा नहीं लगता था और वो उन लेटर को फार कर फेक्टेता था उसके पास बस दो ही लेटर से एक उसकी बहन का और दूसरा उसके क्लासमेट का जिसने उसे कनफेस किया था कि उसकी बेहन के गाइब होने में किस कहाँ थे इसके बाद हम प्रेजेंट का सीन देखते हैं जहां गेवन दाइन से पूछता है कि वो इतनी रात में यहां किसलिए आई है वो बताती है कि रेस्टरेंट का डोर खुला था इसलिए वो चेक करने के लिए आगी गेवन बोलता है कि वो कैसे बिलीब कर ले कि वो सच बोल रही है इसके पाद आईन बेना कुछ बोले वहां से जाने रखती है तो गेवन उसे बोलता है कि अगर उसे कोई भी प्रॉबलम है तो वो उसको बता सकती है वो उसके साथ है इसके बाद दाइन वहाँ से चुप-चप अपने घर चली जाती है और सोचने लगती है कि आखिकर वो बॉड़ी गई कहां गेहुन भी बार-बार उसी रेफरिजरेटर को देख रहा होता है रात में यही सब सोच के दाइन को नींद नहीं आती और हम देखते हैं कि गेहुन भी नहीं सो पा रहा है एक्स मॉनिंग दाइन की फैमली को देखते हैं जो इस इंसिडेंट के बाद ट्रोमा में चली गई थी वो उनको फ्रीज खोलने में भी डेल रग रहा था कि कहीं उसके अंतर बॉड़ी तो नहीं दाइन बताती है कि वो इस रिस्टरेंट में गई थी और उस रेफ्रीजरेटर में बॉड़ी काईब थी ये सब सुनके दाइन के मदर उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा करती है और बोलती है कि उसको इतनी रात में वहाँ पे नहीं जाना चाहिए था इसके बाद हम देखते है कि जिन्हों गेहन को बताता है कि society की लोग उसे अजीब नजरों से देखते है हमेशा उनको इंगुरते रहते है वो गेहन से पूछता है कि क्या ताइन उसकी बहन हो सकती है गेहन बताता है कि possibility बहुत कम है कि वो उसकी बहन है लेकिन वो उसके emotions को भी feel कर रहा है जिनों बोलता है कि उसे दाइन को सच बता देना चाहिए और उससे confirm कर लेना चाहिए कि वो उसकी बहन है या नहीं लेकिन गेहन मना कर देता है क्योंकि उसको डर था कि कहीं आगे जागे कुछ प्रॉब्लम ना हो जिन्हुन उसके बहन के बारे में पूछता है कि वो बचपिल में कैसी थी गेहुन उसको बताता है कि उसके बहन बहुत ज़्यादा स्मार्ट थी और वो हमेशा से नेट एंड क्लीन बनके रहा करती थी वैसे हैं नकी है जो घर से निकलती है और. उसके बाल इन जंगल वे वो उसको गौर क्यों रहे हैं हम देखते हैं कि दाइन की मदर और उसकी नानी वीगे उन पर नज़र रखी हुई हैं वैसे हम देखते हैं कि पुलिस वहां आ जाती है और दाइन छुपने रखती है वांग साइड मेर से देख लेती है दाइन को छुपते हुए और वह उन्टक को बताती है कि कुछ तो वीड है इस फैमली मे वैसे हैं उनके पास एक कॉल आती है जिसमें एक आदमी बताता है कि एक औरत अपने बिल्डिंग में चला दिये जब हमांग एन उसके बॉइफरेंड वहां पहुचते हैं तो देखते हैं कि वह औरत उनसे कुछ चुपा रही है शायद उसका पती उसको मारता पिटता है ज ऐसी है उसका एकस पॉइफरेंड बास्तरूम से अंड्रेस निकलता है वो उससे पूछती है कि यह सब क्या है वो बोलता है कि उसको पता तो है कि वो उसकी आदत है शावर के बाद अंड्रेस रहने की हमांग बोलती है कि हम उसको सब कुछ पता है और वो बात में उस औरत क केस के बार में बात करने लगती है कि वो उस औरत के साथ ट्रोमेस्टिक वाइलेंस हुआ है लेकिन वो अपने पती के खिलाफ कमपलेट नहीं करना चाहती है तो वांटक उसको बताता है कि शायद उसको कानून पर भरुसा नहीं है इसके बाद वो हवांग से डिनर के लिए पूछता है लेकिन वो उसको मना कर देती है और बोलती है कि वो अपने जूनियर सा टाइम स्पैन नहीं करती है इन दोना का केमिस्टिक कुछ अलगी नजर आता है हम हवांग को दायून की मदर की रेस्टेंट में देखते है दायून की मदर वहां उसको देखके बुरी तरीकी से इरिट हो जाती है इसके बाद एक न्यू कैरेक्टर की एंट्री होती है जिसका नाम यून जंग होता है वो दाइन की मदर की रेस्टरेंट में आयोई होती है और वो वहाँ उन्हें एक फोटो दिखा कर पूछती है कि क्या उन्होंने कभी इस लड़के को यहाँ पर देखा है वो उस लड़के को अपना भाई बताती है और वो बोलती है कि वो बहुत ही टाइम से मिसिंग है हम देखते हैं कि वो लड़का कोई और नहीं बलकि वो ही साइको है जो दाइन को स्टॉक किया करता था लेकिन दाइन की मदर को उसका चेहरा याद नहीं था तो वो उसको मना कर देती है इसके बाद वो लड़की रेस्टरेंट से निकल जाती है और बाहर वो दाइन को नोटिस करती है क्योंकि उसने अपने भाई के आईडियस में दाइन की फोटोस को देखा था तो वो उससे बात करने की कोशिश करती है फिर दाइन वहाँ से चली जाती है पर रास्ते में उसे वाँटक मिलता है जो उससे बात करने का ट्राइ करता है वैसे हैं गेवन उन दोनों को देख लेता है और वो मिस अंडिस्टूट कर लेता है कि वो वही स्टॉकर है जिसने दाइन को चोट पहुचाने की कोशिश करी थी तो वो दाइन को बचाने के लिए जाता है और उसको पता चलता है कि वो एक पुलिस आफिसर है तो दाइन उसे वांटक से माफिय मागने के लिए के लिए कहती है और बोलती है कि वो उसके मामले में ना पड़े गेहन बताता है कि वो उसके लिए कुछ में फिल ना करे क्योंकि उसने एक दिन पहले ही उसको कहा था कि वो उसको पसंद करती है उसके पाल हम दायन को देखते हैं जो लाइब्रेरीस से घर के लिए आरी होती है तो उसको लगता है कि फिर से कोई उसको स्टॉक कर रहा है और वो किसी के हाथ को नोटिस करती है और वो डर के जग जाती है इस सब बस उसका एक नाइट मेर होता है दाइन के डर की वज़े से गेहन भी डर जाता है और वो जग जाता है दोनों घर से पाहर निकलते हैं तो गेहुन दाइन को अपने रेस्टेरंट में डिस्ट ट्राइए करने के लिए इन्वाइट करता है ताकि वो उसके mood को light कर सके इसके बाद हम देखते हैं कि जब भी दाइन को नीद नहीं आती है वो गेहन के रेस्टुरिंट में आ जाये करती है उससे दीरे दीरे गेहन अच्छा लगने लगा और वो गेहन के बनाये हुए डिश्ट को बहुत ज़्यादा इंजोई करती थी वो उसके मूड को बहुत से ज़्यादा हैपी कर देता था इसके बाद हम कुछ पुलिस ओफिसेस को देखते हैं जो साथ में डिनर कर रहे होते हैं और उनमेंसे एक पुलिस ओफिसर एक क्रिमिनल के बारे में बता रहा होता है कि उसके बारे में एविडिन्स नम मिलने की वज़े से उसको छोड़ना पड़ा और वो क्रिमिनल वही होता है जो पेट्रॉलिंग के टाइम हवां उसको मना कर रही थी पी करने से गेहुन का दोस्ट बोलता है कि उसने दाइन से बात किया और उसके बार में इंफरमेशन निकालने की कोशिश करी जैसे ही उसका डेट अब बर्थ और उसके बच्पन का कुछ इंसिदेंस वो नोटिस करता है कि बाहर बारिश होने वाली है और दाइन अंबरेला लेकर नहीं गई हुई थी इसके बार हम गेहन को पास्ट के बारे में याद करती हुए देखते हैं जब उसको लेटर मिला था और उस लेटर में मैंशन था कि गेहन की सिस्टर के मर्डर में उसके पियानो टीचर का हाँ थे और वो लेटर उसी टीचर के बेटे का था और दूसरा लेटर उसकी बहन का था जिसमें उसने लिखा था कि जब बे उसको भूक लेगे वो उसको टेस्टी टेस्टी डेस्टी डेस्टी बना कर खिलाएगा और जब भी बारिश हो वो उसके लिए अम्बरेला लेकर आएगा प्रेजन्ट में हम गेहन को दाइन के लिए अम्बरेला लेकर जाते हुए देखते हैं और इसे देखके दाइन बहुत ज़्यादा खुश रहाती है दाइन के मदर सुसाइटी के ओरतों के साथ बैठी हुई होती हैं जहां सब ओरते दाइन के करियर के बारे में बात कर रही होती है जो दाइन के मदर को बहुत बिकार लगता है और वो गुस्सिम महां से आ जाती है घर आके वो दाइन को सिवल सर्विस एक्जाम प्रिपरेशन करने के लिए प्रेसराइस करती है जो दाइन मना कर देती है और उन दोनों के बीच में बहुत जादा फाइट हो जाती है और दायून रेस्टरेंट से रोते हुए बाहर आ जाती है जो गेवन भी नोटिस करता है और ये चीज़ गेवन भी फील करता है इसलिए वो खाना आफर करता है लेकिन वो उससे जॉब मांगती है ताकि वो उसके रेस्टरेंट में काम कर सके गेवन का दोस्ट छुपके से दोनों के बाल का सेंपल लेके डीने टेस्ट करवाने के लिए हॉस्पिटल आया हुआता है नेक्स मॉर्निंग दायून जॉब के लिए गेवन के रेस्टरेंट चाती है और वहां हम देखते हैं कि उसी साइको की बेहन भी है उसने वहां पे एक निव जॉइनिंग की हुई है और वो दायून को देखके बहुत ज़द एक्साइटेड हो जाती है और दुसरी तरफ दायून की मदर को देखते हैं जो गुस्सा कर रही होती है कि दायून अपना रेस्टोरेंट छोड़के दुसरे की रेस्टोरेंट में काम करने गई हुई है दायून की नानी उसकी मदर को समझाती है कि उसको इस बारे में ज़्यादा सोचना ने चाहिए और उसको डांस क्लास के लिए बोलती है जाने के लिए dance class में उसी आरत को देखती हैं जिस पे domestic violence हुआ था वो आरत बहुत ज़ता mysterious नजर आरी होती है वो उसके नानी और मदर को बोलती है कि क्या वो उसके लिए एक murder कर सकती है दायन की नानी और उसके मदर बहुत ज़ता confused हो जाती है इसके बाद वो औरत रास खोल दिये कि उसने उन दोनों को देख लिया था जब वो साइको की बोड़ी को फ्रिच के अंदर छुपा रहे थे ये सुन कि वो दोनों बहुत ज़दा परिशान हो जाती है उनको समझ में नहीं आता वो क्या करे और दूसरी साइट हम देखते हैं जो दाइन गेवन के रिस्टरेंट में होती है हम देखते हैं कि दाइन गेवन को पसंद करने लगी है और वो सोच रहे कि उसको कनफेस कर दे वैसे हैं उसके नजर उस रेफ्रिजरेटर पर जाता है जो गेवन में नोटिस करता है